Aslaam o alaikum friends, welcome to stitching with green girl. आज की वीडियो में मैं आपको छः माह की बच्ची की बड़ी प्यारी फ्राक डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। उसके लिए कपड़ा हमने उतार के रख लिया है। ये हमारा लाइनिंग वाला कपड़ा है। नीचे जो गगरी है उसकी देखें, मैंने इस तरह पीस उतारा कि लंबाई में लाइनिंग आ रही है और ऊपर जो पेटी है उसकी लाइनिंग चौड़ाई में आ रही है। ठीक है, अगर आपको कोई कपड़ा इस तरह का लाइनिंग वाला तो आप इस तरह ले सकते हैं, या ऑल ओवर है तो आप ऑल ओवर ले सकते हैं। नीचे वाली गगरी की लंबाई जो है ग्यारह इंचज़ है और इसकी चौड़ाई है तकरीबन दस इंचज़। ये फोल्डेड चौड़ाई है, ठीक है, खोलने के बाद ये ज़्यादा हो जाएगी। ये दोनों पार्ट है, फ्रंट और बैक, ठीक है, इस तरह से। अब मैं इसको कर दूँगी साइड पे और आपको पेटी की लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ और कटिंग बताती हूँ। ये भी फोल्डेड ही है, ये देखें इस तरह से। और इसकी जो लंबाई ली है हमने साढ़े पाँच इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने ली है बारह इंचीज़। अब हम इसे दरमियान में से इस तरह फोल्ड कर देंगे, ठीक है। ये हमने फोल्ड कर ली। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पे हम दो इंच पे निशान लगाएंगे और उसके बाद एक तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। दो इंच वाले निशान को मैं आधा इंच गहराई दे दूँगी, आधा पौना एक इंच, और एक इंच वाले निशान को हम यहाँ से ऐसे ले आएंगे जिस तरह आर्म होल मार्क करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये मैं पाँच इंच हमारा तैयार है और आधा इंच उसमें से मार्जिन लेके इस तरह तिरछा ले आऊँगी, ठीक है। इसकी जो चेस्ट थी वो पाँच इंच थी, इसलिए पाँच इंच रख के आधा इंच हमने मार्जिन रखा और कटिंग कर दी। और अब यहाँ से मैं गले की भी कटिंग कर दूँगी। ये देखें, ये जो एक इंच हमने हिस्सा रखा है ये हमारी यहाँ पे स्ट्रैप्स अटैच होंगी तो उसके लिए है। खोल के भी आपको पेटी दिखा देती हूँ। ये देखें इस तरह से। अब हम इसको सिलाई करेंगे। सिलाई करने के लिए सबसे पहले गगरी को पेटी के साथ अटैच करेंगे। उसके लिए फुल बड़ा टाँका करके मैं यहाँ पे सिलाई लगा दूँगी और चुनट्स डालेंगे। इसका एक तरफ का धागा पकड़ के हम इस तरह से खींचेंगे और कपड़े को पेटी के बराबर कर लेंगे। ये देखें इस तरह से ये पेटी के बराबर आ गया। अब हम इसको इस तरह गिरा लगा देंगे दोनों साइडों से ताकि हमारा कपड़ा खुले नहीं। और गिरा लगाने के बाद हम अपनी चुनट्स को पूरे कपड़े के ऊपर बराबर कर देंगे। अब ये देखें इस तरह मैंने बराबर कर ली। उसके बाद हम इसे पेटी के साथ इस तरह मिलाकर रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे आप टाँके को छोटा कर लीजिएगा, बड़ा नहीं रखिएगा, ठीक है। इस तरह से मैं एक दफ़ा फिर फाइनल टच दे देती हूँ चुनट्स को, क्योंकि पकड़ने से थोड़ी आगे पीछे भी हो जाती हैं। अब ये देखें इस तरह से हमने पेटी के साथ अटैच कर लिया। पेटी के साथ अटैच करने के बाद अब हम क्या करेंगे, पेटी को फोल्ड करेंगे और फ्रंट पे हम इसकी बनाएंगे प्लैकेट, यानी कि फट्टी ऊपर नीचे, जो देखने में भी प्यारी लगेगी और बच्चे को डालने में भी आसानी होगी। अब ये देखें हम अपनी फट्टी की लंबाई लेंगे छः इंच, तो मैं यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा दूँगी। ये देखें इस तरह से। और निशान लगाने के बाद हम इसको दरमियान में से कट कर देंगे।
और फट्टी बनाने के लिए यहाँ पे नीचे हम हल्का सा तिरछा निशान लगाएंगे, यानी कि तिकोन की शेप में। ये देखें इस तरह से हमारा तिकोन की शेप में हो। इसके बाद ये देखें मेरी वीडियो ब्लर हो गई थी तो इसलिए मैंने फट्टी को अटैच करने के पार्ट्स काट दिए, लेकिन आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि हमने पौना एक इंच फट्टी ली थी दोनों साइडों की और उसे ऊपर नीचे रख के सिलाई कर लिया था। ये देखें यहाँ पे इस तरह से एक नीचे है और एक ऊपर है, पौना एक इंच ये फट्टी तैयार है। ठीक है, इस तरह से आप तैयार कर लीजिएगा। अब कंधे के स्ट्रैप्स आपको मैं बताती हूँ। कंधे के स्ट्रैप्स के लिए हमने ये कपड़ा लिया है तकरीबन सवा दो इंच चौड़ा और इसे दरमियान में इसे फोल्ड कर देंगे और पौना एक इंच की सिलाई लगाएंगे। ये देखें यहाँ पे मैं ये सीधी सिलाई लगा दूँगी और सिलाई लगाने के बाद अब हम अपनी इस कपड़े को सीधा कर लेंगे और प्रेस कर लेंगे। ये देखिए मैंने प्रेस कर लिया और ये डिज़ाइन ऊपर ले आई। इसके बाद हम इसे फोल्ड करेंगे और दरमियान में इसे कट कर देंगे। ये हमारी दोनों शोल्डर्स की स्ट्रैप्स होंगी। ठीक है, अब यहाँ पे मैं इन्हें डिज़ाइन को राइट साइड पे रखूँगी, यानी कि शर्ट की राइट साइड के साथ इस तरह रखूँगी और कंधे के ऊपर सिलाइयाँ लगा दूँगी। ठीक है, ये एक साइड पे हमारी अटैच होगी, सेम इसी तरह हम दूसरी साइड पे भी अटैच कर देंगे। इन्हीं स्ट्रैप्स के दूसरे सिरे को यहाँ पे ऐसे रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। ये देखें इस तरह से हमारी दोनों स्ट्रैप्स अटैच होगी। अब हम क्या करेंगे, इसके गले को यहाँ से तैयार करेंगे। ठीक है, गला तैयार करने के लिए आप एक तिरछी पट्टी ले लें। मैंने इसके साथ की तिरछी पट्टी ली है। ये देखें ये उरेब में है, आपको डिज़ाइन से भी आइडिया हो रहा है। इसे अब हम डबल फोल्ड करेंगे। पट्टी की चौड़ाई आप ले लें डेढ़ इंच और इसे फोल्ड करके यहाँ पे एक पैर की सिलाई लगाएं। ये हम फुल शोल्डर्स के ऊपर भी और गले के ऊपर भी इकट्ठी लगा देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे ये देखें जहाँ पे हमारी स्ट्रैप्स आएंगे वहाँ पे बिल्कुल सीधी सिलाई लेके आऊँगी, इसलिए मैं पट्टी को भी सीधा कर लूँगी और सिलाई भी सीधी कर लूँगी। ये देखिए पट्टी को घुमाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। इस तरह हमने दूसरे शोल्डर तक इसको सिलाई लगा ली। सिलाई लगाने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ के स्ट्रैप से थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा काट देंगे और यहाँ पे कॉर्नर्स पे एक एक कट लगा देंगे ताकि हमें फोल्डिंग में आसानी हो। अब इसके ऊपर एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। टॉप स्टिच का फ़ायदा ये होगा कि आपका कपड़ा बैठ जाएगा और जब आप इसे उल्टी साइड पे फोल्ड करेंगे तो आपको फोल्डिंग में आसानी होगी और वैसे भी ये अच्छी लगती है टॉप स्टिच।
ये देखें इस तरह से ये मैंने टॉप स्टिच लगा ली। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे उल्टी साइड पे ये देखें इसी कपड़े को इस तरह मोड़ देंगे और सिलाई लगाएंगे। अगर आप कपड़े को फोल्ड करके लगाएंगे तो आपको यहाँ पे कपड़े को मोड़ना नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब मैंने डेढ़ इंच की पट्टी को फोल्ड किया था तो जो उसकी धागों वाले हिस्से थे वो मैंने सिलाई के अंदर दे दी है और जो उसका साफ़ किनारी थी वो हमने ये बाहर को रहने दी और उसको अब सिलाई लगा रही हूँ। ये देखें इस तरह से, इस तरह से अब मैं इसे गोल घुमाती जाऊंगी और सिलाई लगाती जाऊंगी। इसी तरह मैं फ्रंट की साइड पे भी फट्टी लगा लूँगी, ठीक है। फ्रंट की साइड पे ज़रा हमारी ओपन लगेगी, लेकिन हम सेम इसी तरीके से लगाएंगे। इस तरह देखें कितनी सफाई के साथ आपकी तनियाँ भी गुम सिलाई में अटैच होंगी और आपकी फोल्डिंग भी होगी। अब ये देखें ये फ्रंट की साइड पे मैंने फट्टी लगा दी, लेकिन यहाँ पे किनारी तक एंड तक सिलाई नहीं लगाई क्योंकि हमारा ब्लैक कपड़ा था, तो यहाँ पे मैं तुरपाई कर लूँगी। अब हम इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके मैं आधा इंच की फ़िटिंग दे दूँगी। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको नीचे से फोल्ड कर देंगे और नीचे से हम डबल फोल्ड करके तकरीबन आधा इंच से ज़्यादा का फटा फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह मैं फुल फ्राक के ऊपर सिलाई लगा लूँगी। इस तरह से हमारी फ़्राक तैयार होगी। नीचे हमने सिलाई लगा ली और कमीज़ की फट्टी के ऊपर चार बटन मैंने लगाए हैं। मैंने इसी प्रिंट के घर पे जो सिंपल बटन होते हैं उनको मड़ के लगाया और नीचे हमने टिच बटन लगा दिए ताकि खोलने बंद करने में आसान हो, लेकिन ऊपर स्टाइलिंग के लिए सेम हमने लगाए हैं, ठीक है। इस तरह से बड़ी प्यारी शेप आ गई, बड़ी प्यारी सी हमारी फ़्राक डिज़ाइन तैयार होगी। मज़ीद मैंने बच्चियों के फ़्राक की वीडियोज़ भी शेयर किए हैं, आप वो वीडियोस भी देख लें। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें, इतनी मेहनत से वीडियोस बनाती हूँ। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।